आज अध्ययन कर रहे हैं कक्षा सात की पाठ्यपुस्तक सामाजिक विज्ञान हमारा पर्यावरण से अध्याय पाँच जल के अंतर्गत भाग एक में चर्चा करेंगे जल चक्र की। तो कॉपी पेंसिल लेकर हो जाइए तैयार। आज ढूंढ निकालते हैं कि ये जल चक्र है क्या। देखिए प्यारे बच्चों, ये चित्र है जल चक्र का। बहुत आसान टॉपिक है। सबसे पहले आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी कि सर ये जल चक्र यानी कि जल भी कोई चक्र घूम बना रहा है, मतलब इंग्लिश में कहते हैं Water साइकिल। बिल्कुल हाँ, जल का भी एक चक्र बना हुआ है इस पृथ्वी पर। तो आप ये जानते हैं कि पृथ्वी पर सर्वाधिक क्या है? जल है। और कहाँ है? महासागरों में है। भाई दो चीज़ें हमने पढ़ी, स्थलमंडल, फिर पढ़ा जलमंडल, वायुमंडल और फिर जैवमंडल। तो इन्हीं के अंतर्गत जो जलमंडल है पृथ्वी पर वो सर्वाधिक है। कितना प्रतिशत है? पृथ्वी पर जो जलमंडल है वह इकहत्तर प्रतिशत है और उनतीस प्रतिशत क्या है? स्थलमंडल है। ये आप जानते हैं। अब ये इकहत्तर प्रतिशत जो जल है ये नियमित वैसा का वैसा है, सत्तर नहीं हुआ, बहत्तर नहीं हुआ, साठ नहीं हुआ, इकहत्तर का इकहत्तर है। है ना कोई राज? यानी कि पृथ्वी, मैंने बताया था आपको कि 4.6 अरब साल पहले पृथ्वी बनी, इतने साल वर्ष पूर्व पृथ्वी का निर्माण हुआ, तो तब से ये जल इतना ही है। बिल्कुल है भाई। उसका कारण क्या है? उसका कारण यही टॉपिक जल चक्र है। ये जल चक्र क्या है? जल आया कहाँ से? वर्षा से, बादल बने, संघनन प्रक्रिया हुई, वापस आया। गया कहाँ से? समुद्रों से। कैसे गया? सूर्य से ताप मिला, वाष्पीकरण हुआ, फिर उसका ऊपर संघनन हुआ, बादल बने और फिर वर्षण हुआ। और ये एक पूरी प्रक्रिया एक चक्र बन जाता है। और इसी चक्र को प्यारे बच्चों साधारण भाषा में हम क्या कह देते हैं? जल चक्र, जो एक सवाल पक्का आपसे पूछा जाएगा। देखिए ये जल चक्र है, ये चित्र ऐसा आपकी पुस्तक में भी दिया गया है। इस चित्र को थोड़ा हम समझते हैं। देखिए मैंने आपको जैसा बताया कि इस जल के स्रोत ये महासागर मौजूद है। ये इकहत्तर प्रतिशत जो जल है वो यहाँ महासागरों में है। अब इस जल पे वाष्पीकरण का कार्य हो रहा है। उसका कारण क्या है? उस प्रक्रिया में योगदान है सूर्य का। सूर्य से हमें सूर्य तप मिल रहा है और उसी ऊर्जा से ये जल आप ये देख रहे हैं, ये वाष्पीकृत हो रहा है, एवोपरेशन हो रहा है और ऊपर जा रहा है। उसके बाद ऊपर जाने के बाद आप ये देख रहे हैं फिर प्रक्रिया क्या हो रही है। देखो यहां से भी जा रहा है, जल स्रोतों से भी जा रहा है, वनस्पतियों से भी जा रहा है, पेड़ पौधों से एवोपोट्रांसपिरेशन होता है, उनकी पत्तियों से भी वाष्पीकरण होता है। जितने बड़े बड़े पत्तियां होती है उतना वाष्पीकरण ज़्यादा होता है और जिन स्थानों पर जल ज़्यादा होता है वहाँ की वनस्पति की पत्तियां भी उतनी ही बड़ी होती हैं और मरुस्थलीय क्षेत्रों में सूक्ष्म पत्तियां होती हैं। कैक्टस आपने देखा, उसकी तो पत्तियां ही नहीं होती, कांटे कांटे होते हैं। तो ये प्रकृति ने अपने आप को ढाला हुआ है इसी तरीके से। आगे देखते हैं, ये वनस्पतियों से भी क्या हो रहा है, देखो वाष्पीकरण हो रहा है। इसी तरीके से फिर क्या प्रक्रिया हुई, बादलों का निर्माण। हमने पढ़ा बादल कैसे बनते हैं, मेघ की प्रक्रिया पूरी जान ली पिछले वीडियो में। और उन्हीं से क्या होगा, संघनन होगा, और संघनन का रूप क्या है, वर्षण है, प्रेसिपिटेशन। ये वर्षा के रूप में वापस पुनः आ गया, ये देखो ये वापस जल आ गया, यानी कि पुनः जल का रन ऑफ होता है, मतलब वो वापस घूमता हुआ कहां से शुरू हुआ था, महासागरों से शुरू हुआ था, सागरों से शुरू हुआ था, नदियों से शुरू हुआ था, ताल से शुरू हुआ था, सोते से शुरू हुआ था, सोता मतलब जलप्रपात से शुरू हुआ, मतलब जो भी अनगिनत जल के स्रोत इस पृथ्वी पर मौजूद है वहां से जल की ये प्रक्रिया चालू हुई और ये प्रक्रिया निरंतर घड़ी की तरह निरंतर चलती रहती है और उसी से ये इकहत्तर प्रतिशत जल बना रहता है। बशर्ते हमें जरूरी है जल का संरक्षण भी करना है, जल का दोहन बुद्धिमत्तापूर्ण करना है, यानी कि उसको काम में सही से लेना है, बेकार नहीं करना है। पहले पार्ट में अध्ययन किया था इस पे हमने, देखना उस वीडियो को आप लोग। आगे देखते हैं। अब आप कॉपी पेंसिल निकालकर इसकी परिभाषा लिख लीजिए, क्या है। जिस प्रक्रम में जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है, एक प्रक्रिया पढ़ी हमने, और जल ही क्या कर रहा है उस प्रक्रम में अलग-अलग तरीकों से उसमें बदलाव आ रहा है, रूप बदल रहे हैं उसके। महासागर था, वाष्पीकरण हुआ, संघनन हुआ, बादल बने, वर्षण हुआ, अपवाह हुआ, पुनः सागरों में आ गया, तो रूप बदल रहे हैं। महासागरों, वायुमंडल, धरातल, प्रक्रिया आपने देखी, यही तो प्रक्रिया है भाई। धरातल, फिर महासागर, फिर धरातल से फिर वायुमंडल, और फिर वही प्रक्रिया पूरी घूम रही है। तो महासागर, जलमंडल, वायुमंडल और फिर वापस से नीचे आ गया। आगे देखते हैं, और इस चक्कर लगाता रहता है। इस प्रक्रिया को ही हम क्या कह देते हैं, जल चक्र। नोट कर लिया। अब एक चीज और लिख लें, प्रश्न को बहुत अच्छे से अगर तैयार करना है तो उसके तरीकों को पूरी तरीके से सूचीबद्ध करना जरूरी है। इसीलिए ये देखिए, जो प्रक्रिया हमने पढ़ी उसको इस तरीके से और लिख लीजिए कि जल की महत्वपूर्ण प्रक्रियाएं, जल चक्र की क्या-क्या महत्वपूर्ण प्रक्रियाएं हैं। पहला वाष्पीकरण, फिर संघनन, फिर वर्षण और फिर अपवाह। अपवाह मतलब बहकर वापस कहाँ आ गया, नदी से नालों से बहकर कहाँ आ गया, वापस समुद्र में आ गया। तो ये पूरी प्रक्रिया ही समझ गए क्या कहलाती है, जल चक्र। अब प्यारे बच्चों, इसी तरीके की जल चक्र की प्रक्रिया होती कैसे है, इसको क्रियाकलाप के अंतर्गत हम करके देखते हैं। और अगर क्रियाकलाप में करेंगे तो उसके लिए हमें क्या बनाना पड़ेगा, एक थलशाला बनानी पड़ेगी। थलशाला, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए ये थलशाला होती क्या है। क्या है ये? बहुत आसान है। एक बर्तन का जार लीजिए, जो किसका हो, ग्लास का बना होगा, ठीक है, ग्लास का जार लें। उस जार के अंदर आप क्या करें, कुछ मिट्टी भरें, तीन चौथाई भाग तक उसके में मिट्टी भरें। मिट्टी भरने के बाद उसमें कोई बड़ा पौधा लगाएं, बेल वगैरह कुछ लगा सकते हैं, और दो चार पौधे उसमें एक साथ लगाएं। लगाने के उपरांत उसमें आप पानी डालें, पर बशर्ते जो मिट्टी डालेंगे उसमें ह्यूमस होना बहुत ज़रूरी है। ह्यूमस क्या होता है, ये पृथ्वी की सबसे ऊपरी उपजाऊ परत होती है जो 25 सेंटीमीटर मोटी होती है। क्या कहते हैं उसको, ह्यूमस कहते हैं। हिंदी में भी इसको ह्यूमस ही नाम है, ह्यूमस। तो ये पृथ्वी की ऊपरी 25 सेंटीमीटर मोटी परत होती है जो बहुत उपजाऊ है, तो वो डालना जरूरी है उसमें, तभी जो पेड़ पौधे हैं उसमें उग सकेंगे। फिर उसमें आप क्या कर दीजिए, फव्वारे से छिड़काव कर दीजिए। छिड़काव करने के बाद उस पर एक हल्का सा ढक्कन लगा दीजिए। ढक्कन लगाने के बाद आप देखेंगे कि कुछ समय बाद ये पेड़ पौधे उसमें पनप जाएंगे। अब उनमें जो हमने ऊपर से पानी वर्षण किया, छिड़काव किया, वही पानी वापस से पत्तियों से जड़ों में गया, जड़ों से वापस पेड़ में गया, पौधों में गया, और वापस वो एक प्रक्रिया बन जाती है। वो पत्तियों से फिर धीरे धीरे महीन बन, सूक्ष्मता से उसको देखना जरूरी है, तब आपको समझ आएगा कि ये प्रक्रिया कहीं ना कहीं हमारे जल चक्र से जुड़ी हुई है। देखिए आगे, थलशाला, सबसे पहले इसकी परिभाषा लिख लीजिए। यह छोटे घर के पौधे रखने का एक कृत्रिम अहाता होता है। अहाता मतलब एक जार या बर्तन कह सकते हैं।
तो हमारी पृथ्वी भी इसी तरीके से है प्यारे बच्चों, थलशाला की तरह है। जो जल शताब्दियों पूर्व उपस्थित था, मैंने बताया था पृथ्वी पर जब से था जल, आज भी वही जल है। तो उसके कारण क्या है, पृथ्वी भी एक थलशाला के लिए बहुत सारी वनस्पतियां हैं, जल के स्रोत हैं, सूर्य है, एक प्रक्रिया निरंतर वायुमंडलीय जो दशाएं हैं वो निरंतर चलती रहती हैं और इस प्रक्रिया को क्रमबद्ध तरीके से बिल्कुल चालू रखती हैं और उसी से जल बना रहता है। ये देखिए वही आज भी मौजूद है। मान लो हरियाणा के किसान हैं, पानी मिल रहा है उनको इंदिरा गांधी नहर से। गंगानगर के किसान हैं, वहाँ पानी आ रहा है। अब कुछ लोग दक्षिणी अमेरिका के निवासी हैं जहाँ अमेजन नदी से वो भी सिंचाई कर रहे हैं, कुछ इजिप्ट में मिस्र की नदी से वहाँ सिंचाई कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आज जो अमेजन नदी में पानी है वो इंदिरा गांधी नहर का पानी, ये कहीं ना कहीं एक हो सकता है। जो गंगा में पानी बहता है या कहीं नील नदी में बहता है या थेम्स नदी में बहता है, ये पानी कहीं ना कहीं घूमता रहता है। कभी अमेजन में था, कभी हरियाणा में आ गया, कभी राजस्थान में आ गया, कभी चीन में चला गया, कभी इंग्लैंड में चला गया। तो ये निरंतर क्या है, क्या है, जल के स्रोत ही तो हैं। महासागर हैं, सागर हैं, नदियां हैं, झीलें हैं, तालाब हैं। इनके ऊपर भी एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम विस्तार से मानचित्र की मदद से चर्चा करेंगे। इसी के साथ धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।